पश्ची मंगाल में लोगसभा की 42 सीटें और इन 42 सीटों को जीतने के लिए अब ममता और मोदी में सीधी जंग शुरू हो चुकी है लेकिन इस चुनावी जंग में राम नौमी पर राजनीती भी शुरू हो चुकी है ममता बेनर्जी ने कुछ ऐसे बयान दिये जिसकी वज़े से बीजेपी के नेताओं का पारा आप चड़ चुका है देश की राजनीती में आज ममता बेनर्जी और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का सीधा आमना सामना हुआ ममता बेनर्जी ने अपने गड़ पश्चिम बंगाल में राम नौ में पर टिपड़ी की थी और चलपाई गोड़ी में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ममता पर सीधा निशाना सागा मम्ता के बयान के बाद बंगाल की राजनेतिक प्रयोक शाला में सांपरदाईग प्रयोक कौन कर रहा है ये सबाल बड़ा हो गया है पश्यम मंगाल के मुक्षमंत्री मम्ता बेनर जी ये बयान दे रही है कि राम नौमी को दंगा मत करना बीजेपी का आरोप है कि इस बयान का मतलब दंगे का जम्मेदार हिंदूओं को ठहराना है और दूसरी तरफ प्रधान मंत्री मोधी ने भी बयान जारी कर दिया है कि राम नौमी पर पाप करने वालों को याद रखना और वोट से सजा देना बीते कई वर्षों में ये देखा गया है कि हिंदू त्योहारों पर सोनियोजे तहिंसा होई है प्रधान मंत्री मोधी का इशारा इसी तरफ था लेकिन 19 अप्रेल को पहला वोट पढ़ने के ठीक पहले 17 अप्रेल को राम नौमी है और राम नौमी पर ममता वेनर जी के राजनीति क्या हिंदू भावनाओं को आहत करने वाली है ये बड़ा सवार बीजेपी उठा रही है ममताभ इनरजी के इस बायान को समझना बेहर जरूरी है क्योंकि सारा विवाद यहीं से शुरू होता है और जैसे ही ममताभ इनरजी ने अपना यह बायान दिया बीजेपी के प्रवक्ता सुधांशुत कोलकाता से दिल्ली तक चल रही इस पूरी राजनीती का विश्लेशन करेंगे लेकिन पहले सुनिये ममताब इनर्जी का यह भ्यान कि अर्ण नंबगूमी हेटके राम नंबभूमी बोले और नबंगूमी बोली छेटा छहें कोटे रागेंडा बादण और क्याला तार परे राम राम कोरे आमार रामेरपती अस्रोद्धनेक कीटउ दांगा कोड़ बैनना दांगा कोड़े PM खाल बहान चसना कोड़ेन ममताप एनर्जी की ये टिपड़ी की राम नौमी पर दंगा मत करना इस टिपड़ी के पीछे क्या मुसलिम तोष्टीकरण की राजनीती है क्या इस बयान के पीछे हिंदूओं के तयोहार पर छीटा कशी की राजनीती है कोलकाता से लेकर दिल्ली धग बीजे पी नेताओं ने इन सवालों को उठाते हुए ममता पेनरजी की राजनीती पर सवालिया निशान लगाया है लेकिन सबसे पहले ममता और इंडिया अलायंस की इस सांप्रदाइक राजनीती पर वार राजस्थान के पुषकर के रैली में प्रधान मंतरी मोधी ने किया है है और अंतिम विदाई में भी राम बोलो राम से ही जाते हैं जी उस राम के खिलाप इतना गुस्सा कि मेरे दिमाग में नहीं बैट रहे भईया प्रभु राम अपने घर बिराजे और यह राम नोमी आ रही हैं सजदज के लोग मनाने वाले हैं हम देखते हैं कितना विरोध करते हो ऐसा नहीं है कि ये पहली बार है जब ममता बेनर्जी ने राम नोमी के तेवहार और धंगो का जिक्र एक साथ किया है बलकि इससे पहले साल 2023 में ममता बेनर्जी ने अपनी राजनीती में राम नोमी रमजान और धंगो के शप्दों का मिश्रण करके राजनीती की थी पिछले साल राम नोमी और रमजान के मौकी पर क्या बयान दिया था ममता बेनर्जी ने शरा सुन्ये प्रधान मंत्री मोधी ने पश्रम बंगाल के जलपाई गुडी में अपनी रैली में ममता बेनर्जी पर बहुत करारे हमले किये है प्रधान मंत्री मोधी ने मम्ता बेनची की राजनीती को विभाजन खारी बताते हुए टीमसी की सरकार पर कई बड़े सवाल खड़े किये हैं जनता के हक का पैसा मैं टीमसी को कैसे लूटने दू बीजेपी के राश्रिय प्रवक्ता सुधान शुत्रिवेदी ने कॉंग्रेस पार्टी के अध्यक्ष खड़गे के द्वारा दिये गए धारा 370 के बयान पर एक प्रेस कॉंफरेंस की थी लेकिन इस प्रेस कॉंफरेंस के दौरान सुधान शुत्रिवेदी से जितने भी सवाल पूछे गए लगभग सारे बंगाल के हालातों और ममता वेनर जी पर ही थे दायित्व की अक्षमता को प्रकट करने वाला है। ये शायद उनका गुप्त संकेत कुछ लोगों को है कि 17 एप्रेल के लिए तयार हो जाओ जैसे यहाँ पर सामप्रदाइक हिंसा लगे रायट हो ये उनका एक गुप्त मेरे ख्याल से सिगनल जिसको कहते हैं। और साफ साफ ये कहा कि 1947 के बटवारे से पहले मुस्लिम लीग के द्वारा बंगाल के नुवा खली में किया गया डिरेक्ट एक्शन डे रमजान के महीने में ही हुआ था। इसलिए हिंदूों पर दंगे का आरोप मरना इतिहास को नसर अंदाज करना है। जब उन्होंने कहा था कि रोजे में मुस्लिम गलत नहीं करते हैं। नौमी में दंगे जो हुए वो हिंदूों के वज़े से हुए था। आपको याद हो याद तो इसे ममता बनरजी जी को मैं बता देना चाहता हूं। शायद उन्हें बंगाल का इतिहास नहीं पता है। 16 अगस्त 1946 को जिस दिन जिन्ना ने डारेक्ट एक्शन देर किया था। उसमें रोजे चल लए था। केंद्रिय मंत्रे इस्मृति इरानी ने भी ये बयान जारी किया है। कि इंडिया अलाइंस के कई ऐसे राज्य हैं जहां जैश्री राम बोलने वाले लोगों की ये हध्या की गई है। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने अपनी चुनावी रैलियो में इस मुद्धे को प्रमुकता से उठाया है। कि कॉंग्डेस पार्टी और इंडिया अलाइंस ने ना सिर्फ श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा का विरूद किया, बलकि कॉंग्रेस पार्टी के जो नेतार राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा कारेक्रम में गए, उनको पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया गया। बंगाल के जलपाई गोडी में भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने TMC सरकार की नीतियों और प्रस्टचार पर करारा वार किया है। इस चुनाओं में TMC को सबक सिखाना बहुत जरूरी है। सबक सिखाओगे, TMC को सबक सिखाओगे, बराबर सबक सिखाओगे, मजबूती से सबक सिखाओगे, साथियों एक एक पोलिंग बूत में इस बार TMC की जमान अजबत होनी चाहिए। करोगे हर पोलिंग बूत में। बंगाल की कानून वेवस्था पर बीजेपी लगातार सवाल खड़े कर रही है। बीजेपी की सांसर्द लौकेट चेटर जी ने होगली का एक वीडियो जारी किया है। इस वीडियो को जारी करते हुए लौकेट चेटर जी की तरफ से ये दावा किया गया है कि ममता की राज में उनके उपर हमला किया गया है। जरह ये तस्वीरें देखिए जब NIA की टीम पर पश्चम मंगाल में हमला हुआ। डंडे लिए महिलाएं, CRPF से महिलाओं के धक्का मखे और गाड़ियों की तूटे हुए कांच। ये हाल तब हुआ जब कलकटा हाई कोट के आधेश के बाद बंगाल में आरोपियों को गिरफतार करने NIA की टीम पहुची थी। गाड़ी के शीशे चकना चूर कर दिये गए, महिलाओं की भीड को सुरक्षा एजेंसियों के सामने खड़ा कर दिया गए। बीजेपी ने अपने दो महिला सांसुदों पर हुए हमले पर भी टीमसी की क्लास लगाई और बीजेपी की लीडर्शिप ने NIA की टीम पर हुए हमले के मुद्दे पर भी ममता बेनरजी को खेरा है। रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने साब कहा है कि टीमसी कानून और सम्विधान को कुछलने वाली पार्टी है। मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार मिटाओ। वो कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ। आमी बोली ब्रस्टाचार शोराओ। और बोले ब्रस्टाचारी बचाओ। बीजेपी की तरफ से ममताव एनरजी सरकार पर आरोप लगाया किया कि टीमसी के राज में बड़े बड़े नेताओं के पश्यम बंगाल दोरे भी जान पर खेलने के बराबर हो चुके हैं और इसका उधारण देते हुए सुधान शुत्रिवेदी ने पश्यम बंगाल में अमित शापर साल 2019 में हुए हमले को सीधे सीधे जान लेवा हमला करार दिया प्रधान मंत्री मोदी ने बंगाल की ही रैली में बंगाल के लोगों से ये कहा कि वो टीमसी के गुंडों से न डरे और पूरी ताकत से वोट डाले पश्चिम बंगाल की कानून विवस्था के हालातों को प्रधान मंत्री मोदी ने अपनी चुनावी रेलियों में बड़ा मुद्धा बनाया है आप मुझे बताईए इस देश में से ब्रस्टाचार जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए ब्रस्टाचार खतम होना चाहिए ब्रस्टाचारी जेल जाने चाहिए प्रस्टाचार जाना चाहिए ये मोदी की गारंटी है एटा मोदी गारंटी पश्चिम मंगाल की बयाली सीटों पर बीजेपी का प्रदर्शन कैसा रहता है इस सवाल के जवाब से तै होगा कि बीजेपी 370 के अतिहासी काकड़े को छूपाती है या नहीं इसलिए बीजेपी की पूरी चुनावी मशीनी ने अपनी ताकत बश्यम मंगाल में जोगती है झाल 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 झाल